देश के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी ने सबका साथ सबका विकास का जो नारा दिया था और आर्थिक राजधानी मुंबई के अगर बोरी वली वेस्ट के इलाके की बात करें सबसे पहला नाम जो आता है मूल भूत सुबिधाओं से वंचित वो गनपत पाटिल नगर का लेकिन कहीं न कहीं अब लोगों के अच्छे दिन आने सुरू हो चुके हैं क्योंकि यहां की अस्थानिक बिधाई का जो मनीशा चौदरी हैं वह यहां पर मूल भूत सुबिधाओं में बिजली पानी सड़क की जो योजना है उसको लेकर लगातार काम कर रही है मनीशा लेकिन अब आगे बढ़कर आपने पानी के कनेक्शन का काम सुरू कर दिया है क्या-क्या मूल भूत सुबिधाई आने वाले समय में यहां के लोगों को मिलेगी पहले तो गणपत पाटिल नगर किसी ने बसाया उसका इत्यास अलग है लेकिन जिन लोगों ने मेरे को विधाई का बनाया उन लोगों को सुविधा देना यह मेरा करतव्यो होता है और मैंने जबी चुनाओं के पहले नरेंद्र मोदी जी की जो सभा थी वहां मैंने लोगों से विननती की थी कि मैं चुन के आने के बाद मैं गणपत पाटिल नगर के रहवासियों को न्याय देने का काम करूंगी और हमारे मुख्यमंत्री आदरणिया देवेंद्र जी मैं चुनने के बाद विधाईका बनने के बाद तुरत नवेंबर मैने में मैने एक खत लिखा था आदरणिया देवेंद्र जी हमारे जो महाराष्ट के मुख्यमंत्री है कि मुझे जनारधने आशिरवाद दे के मुझे यहां की विधाय का बनाई है मुझे ये पांच काम करना है उसमें पहला काम था कि जो हमारी मेट्रो और चारकोप से चल रही है ओ मेट्रो मेरे दहिसर तक मुझे चाहिए तो मुख्यमंत्री मोहोदे ने वो मेट्रो दहिसर तक दी अभी आपके सामने काम चालू है और 2019 तक हमारी मेट्रो से यहां के गंपत पाटिलनगर के रहवासी यहां से अंदिरी तक प्रवास करेंगे दूसरा था गंपत पाटिलनगर के लोगों को मुलबित सुविदा देने का तीसरा था दैसर नदी का पुनर्वसन करना चोथा था हमारे यहां जो मैंग्रोज है ओ मैंग्रोज का मैंग्रोज पार्क बनाने का ओभी काम चलू है और पांचवां जो यहां के भूमी पुत्र है हमारे गाउठन कोली वड़ा है वो डिपी में साबित नहीं थे तो डिपी में गाउठन और हमारा जो कोली वड़ा है उनको साबित करने का काम हमारे मुख्यमंतरी ने किया है जब आपने आपके चानल पे गंपत पाटिल नगर के बारे में चुनाओ के टाइम बहुत सारी चीजे बताई थी लेकिन जो काम मैं खुद करती हूँ वही काम मैं लोगों के सामने लाती हूँ मैं दूसरे का श्रेय नहीं लेती हूँ मैंने महाराष्ट के मुख्यमंद्री के द्वारे मैंने हमारे यहां के कारिय करताओं को लेके मैंने मीटिंग करवाई और सन्मानिय मुख्यमंद्री मोहोदे ने फॉरेश के लोग है हमारे मुंबई महानगर पालिका के रोग है सियार जेड के एथोरिटी है सब को मिलके हमने एक मिटिंग करवाय उसके बाद हमें मैंने 2014 में टाटा का पावर का केबल डालने का काम चालू कर दिया था उसमें कई लोगों ने यहां के जो लोग प्रतिनी दी थे उन्होंने कंप्लेंड करके के भई इसके पास सियार जेड टू एमसी जेडे में की पर्मिशन नहीं है हमने एमसी जेडे में की पर्मिशन लेके आई आज मेरे पास एमसी जेडे में की पर्मिशन आई महाराष्ट गवर्मेंट से उसके बाद मुंबई महानगर पालिके ने पर्मिशन दिया है तीसरा है कि भई MC जेडे ने खुद मिटिंग में सब्जेट रखके आज अपने को पर्मिशन मिली है और मेरे जो कार्य करता है उन्होंने मुंबई महानगर पालिका में चपल घीस कर सालों से पानी के लिए आज वहाँ फॉम भरते थे लेकिन ये पर्मिशन आने के बाद रोड क्रॉसिंग का पर्मिशन आने के बाद आज पानी का कनेक्शन का पैसा भरने का काम चालू हो रहा है जल्दी ग्रूप कनेक्शन जिनोंने लिये है जिनको पी फॉर्म मिले है ऐसे सभी लोगों को पानी की सुवीदा मिलेगी टाटा पावर का परमिशन सब आ गया है रोड क्रोसिंग का परमिशन मिलने के बाद तुरन केबल हमारा क्रोस हो जाएगा और जिन जिन लोगोंने फॉर्म भरे है इन सभी लोगों को लाइट देने का प्रयास कर रही हूँ रहा मुद्दा लोगों को घर देने का अभी जिनोंने गंपत पाटिल नगर बसाया लेकिन हिंसानियत तरीके हर आदमी को इंसानियत तरीके से रहने का हक होता है उनके बच्चों को सुविदा मिलनी चाहिए लाइट, बीजली, सवचाले, सब आरोग्य के दुरुष्टी से उन नहीं है इसलिए मैं प्रयास कर रही हूँ और मुख्यमंत्री मोहोदे ने जल्दी ही स्लम डिकलेरेशन करने की प्रोसेस चालू करेंगे बायोमेट्रिक करके, क्योंकि ये सब क्यों हो रहा है तो इस जमिन का मालिक संजीव नाइक, इन्हेंने मेरे को परमिशन दिया अगर संजीव नाइक मेरे साथ नहीं रहते, तो आज मैं पानी और बिजली नहीं ला सकती थी तीसरा बायोमाट्रिक करके घर देने का है हमने कभी यह नहीं सोचा कि उन्होंने मेरे को वोट डिया के नहीं दिया भारतिय जन्ता पार्टी ऐसी पार्टी है जो इंसानियत के लिए जो नरेंद्रमोधी बोलते हैं सबका साथ सबका विकास वही नारा लेके आज हम लोग गंपत पाटिल नगर में काम कर रहे हैं और किसने दिया वो मुद्दा नहीं है कि आपके विदान सभा में यह लोग यहां रहते हैं जो गंपत पाटिल नगर में मैं सभी लोगों के एक ही कहती हूँ जो पुराने लोग है, मैंग्रोज के 50 मिटर तक जो गवर्मेंट की वेट लैन का लाइन है, वहाँ तक के लोग है, उनको ही घर मिलेगा. उनको ही घर मिलेगा, लेकिन यहाँ पर कितने जोपड़े हैं, जिनका आप जैसे पी-फॉर्म की बात की, तो कितने लोगों ने अब तक आपके पास इस तरह का अप्लिकेसन लाया है, कि ताई हमें मूल भूद सुधाय नहीं मिल पा रही, कितना पी-फॉर्म भरा गया? अबी देखो, जो लोग हमारे पास आते हैं, उनका सबका भर के लिया, मेरा ओफिस यहाँ है, मेरे कार्यकरता सबके लिए काम कर रहे है, जिनको पानी की सुविदा चाहिए, वो आवे है और उनका फॉर्म भर है अबी रास्ता और लाइट बाजू में रखो, अभी मकान मिलने की कोशिश को मकान मिलने की कोशिश करो, अगर बात की जाए तो धहीसर विधान सभा में मनिसा ताई दोहरा क्या-क्या विकास कारे चल रहे है, जैसे मैं गोज गार्डन की बात की आपने और क्या विकास कारे चल रहे हैं अभी मैंग्रोज का वहाँ जेटी बन रही है उसके बाद दैसर नदी का तो आप खुद ने मेरी इंटर्यू लिया था कितने जोज से काम चल रहा है उसके बाद हमने तीसरा अच्छा काम के सभी बगीचे बनाए है जो स्टेडियम बनाने का कोशिश कर रही हूँ जय से हमारा मेट्रो अगर मैं विधायक नहीं होती तो मेरा चारकब से मेट्रो चालो होते हैं दैसर वासी हो रहते हैं तुक समय में दैसर और मिरा रोड जोडने का ब्रीज भी चालो हो रहा है यह हमारे सरकार की सफलता है सरकार की सफलता है लेकिन ताई गनपत पाटिल नगर का जो मुद्दा है मेन मुद्दा यह है कि अब आप यहां पर मूलभूत सुविधाई देने की कोशिस में लगी है और आने वाले समय में कब तक इन लोगों को मूलभूत सुविधाई मिल जाएंगी बिजली का जैसे आपने का कि परमीशन आ जाएगा रोड क्रॉस करने के बाद पर टाटा का यहां पर पी फॉर्म मिल जाएगा पानी का कनेक्शन का काम चालू हो चुका है वो कितने नंबर तक क्योंकि गनपत पाटिलनगर काफी बड़ा है मैं तो कनेक्शन लेके आई हूं ना बाद आपके आने के बाद यहां पर लोगों को समस्याएं दूर हो रही इसके पहले क्यों नहीं हो क्योंकि आज लोग कहते हैं कि मुंबई में सबसे जादा विकास होता है और मुंबई के ही लोग ऐसे बोरी वली में लोगों को मुल भूत सुभाई नहीं मिलती कितना सही दे लोग घुलेंगे तो उनका ये है बगवान मेरे साथ है बिलकुल कहते हैं जन प्रतनीधी इसलिए चुना जाता है कि आपकी समस्या और आपके जो आपके दुख सुख में सहवागी हो तो मनीशात आई कहीं न कहीं अब गनपत पार्टी के लोगों के विकास के लिए आगे आ चुकी है सूची आदो जी है सूची जी क्या कहना चाहेंगी यहां के लोगों को कि जहां सबका साथ सबका भी कास आखिर गनपत पार्टी के लोग कैसे छूड़ गए देखे अब जो हो गया है उसके लिए ना हम जिमेदार है ना आप जिमेदार है वो जो जिनके हाथ में ताकत थी उन्होंने नहीं काम किया लेकिन मैं सिर्फ अब यह कहना चाहूंगी गनपत पार्टलनगर के लोगों से कि अब मनीशा ताई का आशिरवाद है उनका साथ है हम सबको उनका साथ देना है और अब तक जो अन्याय यहां होता आ रहा है वह इसके बाद नहीं होगा तरफ तो पकी जिस तरह से हैं मैं गिरोज को लेकर लगातार मनीशा ढंडाई लडाई लडा रही है कपजा होते जा रहा है लडाई लडते रहा ही क्या कहना चाहेंगी मनीशा ढंटाई को लोग भी जानते हैं कि ताई के आने के बाद से कम से कम कोई एक ऐसा प्रतिनीदी उनके पास आया है। तो ताई प्रेरना स्थोथ रहें यहां के लिए. हैं उनसे भी जानेंगे कि आखिर किस तरह से अब उनको महसूस होगा कहीं न कहीं अच्छे दिन आने के जो चांस है वो दिखाई दे रहे हैं आप से जाना चाहेंगे आप यहां रहते हो कब से रहते हो मैं तो कम से कम 15-16 साल से रहता हूं 15-16 साल से मनीशा ताई को चुने हुए 4 साल हुए है क्या लगता है मनीशा ताई आती है आप लोगों के बीच में बराबर आती है सर जब बुलाओ तब आती है क्या कोई समस्या लेकर गए हो अब तक सर समस्या रहेगा तो जरूर जाएंग तो क्या लगता है कि यहां पर अब आपका विकास होगा? तीस दिन में खाली दस दिन तो खाली गनपत वाड़ी नगर के लिए मनिशा ताई प्रयास करते रहती हैं। लेकिन जिस तरह से यह कहा जा रहा है कि पानी का विजली का कनेक्शन किस ने लाया आपको पता है? यहां पर हर व्यक्ति को मालूम है किस ने लाया? यह हम अपने मूँ से बोलू मनिशा ताई ने लाया, मनिशा ताई ने किया, सब कुछ किया तो अच्छी बात नहीं है। यह ताटा वाले बोले, जब तक हमारे बाद पूरा पुरावा नहीं होगा, हम कुछ काम यहां पर नहीं करेंगे। तो आप पुरावा हो चुका है? पुरावा हो चुका है, उन्होंने पैसा भी भर दिया, सब कुछ हो गया है, खाली उनको लाइन क्रास करने की जरूरत है। लाइन क्रास करने की जरूरत है, साइद गनपत पार्टिलनगर के लोगों को अच्छे दिन की जो कामनाय हैं, वो पूरी हो जाएंगी। आप से जानना चाहेंगे, दहिसर विधान सबा में कितना विकास कारे हो रहा मनीशत आई क्याने से? मनीशत आई आने के बाद तो बहुत सारी विकास का काम चालू है, जहां जो लेके आता है काम, वो तुरंत एक्षन लेके ताई, चाहा वो बैपारियों का भी से हो, चाहा फेरी वाले की भी से हो, चाहा जोपड़े वाले की भी से हो, जो भी भी से आता है, ताई उसके उप तैंक नहीं हमारा सरकार हमारे दीडायक है हमारे लोग जाने के लिए लोग नैता बन जाते थे वह भीस्वालों-गया और आने वाले समय में हम और तेजी से काम करने का प्रयास कर रहे हैं, जैसे हमारे नरद मोदी जी अंतिम व्यक्त को देखना चाहते हैं, उठाना चाहते हैं, वो इसी तरह हमारी ताई भी अंतिम व्यक्त को उपर लाने का काम करने का प्रयास करती है, 24 गंडा, और गनपत पाटिलनगर में बिजली पानी सडक अधूरा अब मनिशा ताई करेंगी पूरा धन्यवाद पानी सडक अधूरा मनिशा ताई करेंगी पूरा आप से जानना चाहेंगे कब से रहते हो गनपत पाटिन लगर पाचीश साल से क्या-क्या सुविधाय यहां मिली है अपतर कोई अभी सुविधाय नहीं है और होने वाली है ताई के मध्धम से और मनीशा चोधरी जब से यहां के मिले हुई है तब से बहुत बदलाव आया है क्या बदलाव आया है चार साल में? सब सारी सुवधाय को ले करके हम लोग साथ में चल रहे हैं आखिर मनीशत आई ने ऐसा क्या किया है अब लोगों के लिए अब तक चार साल में अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है प्रयास चालू है अभी प्रयास इनका आ गया है अभी काम हो जाएगा और अभी इससे पहले अ लेकिन अभी प्रयास इनका जोरों पर चालू है अभी काम हो जाएगा क्या लगता है आपकी समस्या मनीशत आई दूर करेंगी अभी दूर करने के लिए तो वह वहां बोरे वली से यहां चलके हपते में एक दिन आ रहे हैं उनके कारिकरता दोल रहे है तो प्रयास तो उनक चालू है यहां तक बिधान सभाव में यहां का मुद्दा उन्हों ने उठाया कि गनपत पाटिल लगर को सुब्धा देना चाहिए गलीज बस्ती घोस्तित करना चाहिए सलम के लिए प्रयास चालू है अभी इससे पहले जो थे वह नहीं किये नहीं किये तो नहीं किये लेकिन कहीं न कहीं अब तक जब तक यहां पर सलम जो है डिकलेर नहीं होता तब तक यहां का विकास मुम्किन नहीं है क्योंकि सरकार जब तक सलम नहीं डिकलेर करेगी लेकिन जिस तरह से अस्थानिय विधाई का मनीशा चोधरी का जो लगातार प्रयास है वो यहां के लो अभी तो खाली लाइट का मिली है तो राचार नमर तक पानी का मिली है बाकी तो अभी कुछ नहीं हुगा मनीशा ताई काम कर रही है हाँ काम तो शुरू कर रही है प्रयास कर रही है काम करने के लिए तयार है क्राम करने के लिए तयार हैं क्या वज़ा मानते कब तक आप लोगों का विकास नहीं हुआ कब तक वही लोग जानेगे ना कब तक क्यों नहीं विकास हुआ उसके बारे हम लोग क्या जानेगे बिल्कुल मनीसाताई को लेकर लोगों में कहीं न कहीं संतोस है कि मनीसाताई जो उनकी विधाई का है वो उनका जो है समस्याएं दूर करेंगी एक बार फिर मनीसाताई से जुड़ेंगे मनीसाताई बात की जाए विकास की तो विकास कारियों के लिए तो आपने आगे बढ़ चड़कर हिस्सा लिया है और इन लोगों की साइद आने वाले समय में समस्या दूर भी हो जाएंगी लेकिन मूल भूत्स विधाव के लेकर यहां के जो जन प्रतनीदी है नगर सेवक की बात करें खासदार की बात करें उनका कैसा सपोर्ट है आपके साथ देखो जो नगर है उस तो विधायक को ही करना है ना तो मैं कर रही हूं आप कर रही है लेकिन कहीं न कहीं लोगों ने उनको भी ओड़ दिया है उनकी जवाब दाही बेंती है कि लोगों की समस्यां सुने सांसत पूरे लोकसभा का होता है उनके लोकसभा में छे विधान सभा आती है और छे ऐसा है देखो मेरे को अगर जो राज्य सर्वार से निगडित है जहां हमारे विधायक है वहां विधायक काम करेगे मागाठने में हमारा विधायक नहीं है मालवने में हमारा विधायक नहीं है तो वहां सांसजी को काम करना चाहिए यह गनपत पाटिल नगर में भाजब का न की जाए तो यहाँ पर बसाया गया था और आज कितने जोपड़े आखड़े तो आये होंगे आपके पास देखो जिसने बसाया वो मेरे को पास बोलने का नहीं है अभी जो लोग रहे रहे उनकी जिम्मेदारी मेरी है वो लोग को न्याय देना हमारा कर्तव्य है जो पड़े दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं उसके लिए जो देखो जो जो पड़े पुराने हैं उनको स्ताबीत करना है मेरा कर्तव्य है मैं मेरा आप कोई भी भाशन टेप करो अभी भी लगाओ मैं क्या कहती हूँ नए जोपड़े बढ़ने मत दो और मैंग्रोज का भी जतन होना चाहिए आज आप देखेंगे पूरे बोरिवली तेसर में फ़लरड आया लेकिन गनपत पाटिल नगर में पानी नहीं गुसा उसका एक ही करण है पीछे मैंग्रोज है मैंग्रोज में इतनी टाकत है कि सुनामी रोकने की भी टाकत मैंग्रोज में तो मैंग्रोज का जतन करना है हमारा सब का करतव है इसलिए मैं मेरा आज भी स्टेंड है कि मैंग्रोज से 50 मीटर के बाद जितने लोग रह रहे उन सभी को घर देने की जिम्मेदारी हमारी है विल्कूल जो मैंग्रोज से 50 मीटर दूर रहते हैं उनको घर देने की जिम्मेदारी मनिसाताई चौधरी या विजेपी सरकार की है लेकिन कहीं न कहीं मैंग्रोज पर जिसतरा से अतिक्रमण हो रहा है उसको रोकने की जरूरत है क्योंकि जिसतरा से मुंबई में अगर बात करें तो बारिस में जब कई इलाके डूब गए थे ऐ ऐसे में गनपत पाटिलनगर नहीं डूबा वजा यह है कि मैंग्रोज तो गनपत पाटिलनगर के लोगों को भी चाहिए कि कहीं न कहीं मैंग्रोज का ख्याल रखे उस पर जो है अतिक्रमण ना करें कैमरामेन समसाथ के साथ प्रदीप सर्मा इन 24 न्यूज मुंबाई